Welcome back, नमस्कार, मैं हूं गोपाल शर्मा और आप देख रहे हैं CorelDRAW tutorial 2021। Previous class में आपने CorelDRAW को डाउनलोड करना, उसे ओपन करना, उसका यूज़र इंटरफेस चेंज करना और साथ में डॉक्यूमेंट सेटअप के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर ली है। साथ में आपने जूम टूल और हैंड टूल के बारे में भी सीख लिया है। इस क्लास में आप shapes के साथ काम करना सीखेंगे। CorelDRAW में बहुत सारे shapes हैं या कह सकते हैं कि हर तरह के shapes अवेलेबल हैं जिस पे हम लोग काम करेंगे। लेकिन इसके लिए सबसे पहले हम लोग एक डॉक्यूमेंट ले लेते हैं। यहाँ न्यू डॉक्यूमेंट पे मैंने क्लिक किया और ओके पे हमने क्लिक कर दिया, जिससे हमारे सामने एक नया डॉक्यूमेंट आ जाएगा। अब क्लासेस स्टार्ट करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और आगे आने वाले क्लासेस के नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए रिटर्न आते हैं अपने टॉपिक पे और बात कर रहे थे हम लोग CorelDRAW में shapes क्या हैं और कहाँ से हम लोग shapes को अपने पेज या ड्राइंग एरिया पे इंसर्ट करेंगे या ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले जब आप CorelDRAW को ओपन करते हैं तो यहाँ आपको तीन shapes नज़र आते हैं। rectangle है, यहाँ पे सर्कल या ओवल है, इसके नीचे polygon है, लेकिन इनमें छोटे-छोटे आपको नीचे ट्रायंगल नजर आ रहे हैं। इसका मतलब है कि इनके अंदर और भी shapes हैं। साथ ही इसके ऊपर में यहाँ पे आपको लाइन का एक टूल मिल जाता है, जिससे आप फ्री लाइन से लेके तरह-तरह के अलग टाइप के जो लाइन्स हैं उनको भी ड्रॉ कर सकते हैं। सभी के बारे में हम लोग डिटेल से समझने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले rectangle टूल की बात करते हैं। तो rectangle टूल पे जब आप आएंगे, क्लिक करेंगे और होल्ड करेंगे तो rectangle टूल के सारे जो सब ऑप्शंस हैं वो नज़र आने लगेंगे। उसमें पहला है rectangle, जिसका शॉर्टकट होता है F6। इस पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको आना है आपके ड्राइंग एरिया में, क्लिक करना है माउस से और ड्रैग करते हुए जितना बड़ा आपको rectangle चाहिए उतना बड़ा आप तैयार कर लें। लेकिन अगर आप ड्रॉ करते समय कुछ की कॉम्बिनेशन को यूज करेंगे तो इनका शेप जो है वो चेंज हो जाएगा। फॉर एग्जांपल, अगर आप ड्रॉ कर रहे हो उस समय आप यहाँ पे शिफ्ट को दबा के रख दें तो ये हमेशा एक साइज में चलेगा। ये देखिए, अगर मैं नीचे ला रहा हूँ तो जितना नीचे ला रहा हूँ उतना ऊपर जा रहा है, अगर मैं राइट ले जा रहा हूँ तो लेफ्ट भी उतना जा रहा है। मतलब इक्वल रेशियो में ये आपको एक rectangle देगा। यहीं पे अगर ड्रैग करते समय आप कंट्रोल को दबा के रखेंगे तो ये हमेशा स्क्वायर क्रिएट करेगा। तो अगर आपको आयत बनाना है तो आप शिफ्ट का इस्तेमाल करें, और अगर आपको स्क्वायर बनाना है तो ड्रॉ करते समय आप कंट्रोल की को होल्ड करके रखेंगे।
नेक्स्ट टूल पे चलते हैं। नेक्स्ट टूल है हमारा ellipse. ellipse पे अगर आप क्लिक करके होल्ड करते हैं तो यहाँ पर भी आपको ellipse नजर आएगा और उसके नीचे थ्री पॉइंट्स ellipse नजर आता है। थ्री पॉइंट्स वगैरह जो है rectangle में भी था, इनके बारे में अभी हम लोग थोड़ी देर में समझेंगे, लेकिन जो बेसिक टूल हैं उनको पहले देख लेते हैं। ellipse का शॉर्टकट होता है एफ सेवन। ये हमने ellipse पे क्लिक किया और सेम जैसा आपने rectangle ड्रॉ किया था पेज पे वैसे ही ellipse को यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आपके लिए एक छोटा सा ट्रिक बता रहा हूँ, उस चीज़ को आप ज़रूर इनेबल कर लें अगर आप CorelDRAW पहली बार सीख रहे हैं और आपको लगता है कि आप चीज़ों को भूल जाते हैं या जो भी मैं बता रहा हूँ वो आपके याददाश्त से उतर जाती है, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि हिंट का जो डोकर होता है उसे आप इनेबल कर लें। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि हिंट का डोकर हमें नज़र आ रहा है। अगर ये आपके पास नज़र नहीं आ रहा हो तो विंडो मेन्यू पे क्लिक करें, इसके बाद नीचे डोकर्स में जाएं और डोकर्स में सबसे नीचे आपको यहाँ पे हिंट्स लिखा हुआ मिल जाएगा। इस पे क्लिक करते हैं, हिंट का डोकर आपके सामने खुल के आ जाएगा। अब आप कहेंगे कि हिंट को क्यों ओपन करवाएं, तो सिंपल सी बात है, हिंट में पहले से CorelDRAW ने सारे जो tutorial हैं वो डाल रखे हैं। तो जैसे ही आप कोई भी चीज़ लेते हैं उसके साथ आप क्या कुछ कर सकते हैं वो यहाँ पे नज़र आने लगेगा। जैसे देखिए मैंने एक rectangle लिया है और rectangle लेते हैं यहाँ पे ये बताना शुरू कर देता है कि इसके साथ हम लोग क्या कर सकते हैं, जैसे मूव कर सकते हैं, स्केल कर सकते हैं, स्ट्रेच कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें ये बताना शुरू कर दिया। अब जैसे अभी यहाँ पे हम ellipse को लेते हैं, जैसे हमने ellipse लिया तो आप देखेंगे यहाँ पे ellipse का हेल्प नज़र आने लगा। अब ये बता रहा है कि आप ellipse के साथ क्या कर सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो ये, यहाँ पे आपको वो सारे की कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं जो अभी हम वीडियो में आपको बता रहे हैं। तो कभी अगर आप भूल जाएं तो यहाँ से भी हेल्प ले सकते हैं। ऐसे डजेंट मैटर, नीचे हमारे साइट का लिंक है, वहाँ से जाके आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं कंप्लीट कोरल का, जिससे आप अच्छे से इन चीज़ों पे कमांड कर लेंगे। अब चलिए वापस आते हैं और यहाँ हम बात कर रहे थे ellipse की। तो इसके साथ भी सेम, अगर आप फ्री ellipse बनाना चाहते हैं तो बस क्लिक कीजिए, ड्रैग कीजिए, ellipse बन गया। लेकिन जब आप ड्रॉ कर रहे हो उस समय अगर आप शिफ्ट को दबाएंगे तो ये कुछ इस तरह से होगा। अगर आप नीचे जाएंगे तो ऊपर भी उतना ही size आएगा और अगर आप दाएं जाते हैं तो बाएं भी सेम size का ये ड्रॉ करेगा। और अगर आप कंट्रोल के साथ इसे ड्रैग करते हैं तो हमेशा एक सर्कल मिलेगा। ओके, तो ये दोनों शेप हो गए। इनको कुछ इस तरह से ड्रैग करते हुए मैंने सेलेक्ट किया और डिलीट की हमने दबा दिया जिससे ये डिलीट हो जाए। अच्छा, ये पेज काफ़ी छोटा दिख रहा है तो इसे हम लोग जूम कर लेते हैं। याद होगा आपको लास्ट क्लास में मैंने जूम बताया था। तो यहाँ आ रहे हैं और हम ले रहे हैं टू विड्थ। इससे क्या होगा, मुझे विड्थ में पूरा जो जूम होके पेज है वो मिल जाएगा।
नेक्स्ट टूल में आते हैं, इसमें मिलता है polygon, स्टार, स्पाइरल और कॉमन शेप्स। साथ में नीचे इम्पैक्ट टूल और ग्राफ पेपर भी नजर आता है। तो पहले शुरुआत करते हैं polygon से। Polygon पे हमने क्लिक किया, पेज पे क्लिक किया और ड्रॉ किया तो ये देखिए polygon बन गया। अब जहां से ड्रॉ करेंगे इसके ऊपर आपको polygon बनेगा। तो कुछ इस तरह से आप बना सकते हैं। बाद में आप polygon को यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं, कितने इसमें एज रहेंगे, size वगैरह क्या लेना है इसके लाइन का, वो सारी चीज़ें हो जाएंगी। इनके बारे में और भी डिटेल से हम लोग आगे पढ़ेंगे। इसके बाद आता है नेक्स्ट स्टार। अगर आप स्टार लेते हैं तो क्लिक कीजिए, ड्रैग कीजिए तो polygon का ही अगला रूप जो है वो स्टार है। इसमें एक ऑप्शन मिल जाता है कि आपके जो यहाँ पे एंगल्स थे वो कुछ इंसेट हो जाते हैं, अंदर चले जाते हैं। इनको भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कितने कोने चाहिए, कितना इंसेट करना है। ये देखिए हम जितना इंसेट करना चाहते हैं उतना ले सकते हैं। अगर कम करना चाहते हैं, जैसे हम यहाँ कर देते हैं टेन और एंटर हमने प्रेस किया तो ये देखिए बाहर आ गया। तो ऐसा आप अपने स्टार शेप के साथ कस्टमाइज कर सकते हैं। इसमें भी आपको मल्टीपल स्टार मिल जाते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे कॉम्प्लेक्स स्टार है। अब अगर हम ड्रॉ करेंगे तो कॉम्प्लेक्स स्टार बनेगा कुछ इस तरह से। इसी तरह से इसके आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे पॉइंट और साइड्स नज़र आ जाते हैं, उनके द्वारा आप इन्हें कंट्रोल कर सकते हैं कि कितने पॉइंट्स और कितने आपको इंसेट चाहिए। तो दो तरह का आपको स्टार मिल गए, एक मिल गया नॉर्मल और दूसरा मिल गया कॉम्प्लेक्स। ठीक है, कॉम्प्लेक्स स्टार में काफ़ी कमाल के कह सकते हैं शेप्स बनते हैं, इनके बारे में भी हम आपको भी बताएंगे। नेक्स्ट आते हैं तो यहाँ मिल जाता है स्पाइरल। स्पाइरल में आपको दो तरह के स्पाइरल मिलेंगे, पहला मिलेगा symmetrical और दूसरा मिलेगा लॉगरिथमिक। जो आपको लेना हो पहले यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा, उसके बाद पेज पे आके आप ड्रॉ करेंगे तो ये शेप यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। शेप बनाने के बाद आप इसके जो लाइंस हैं उनमें किसी तरह के चेंजिंग नहीं कर सकते, आपको बनाने से पहले ही इन चीज़ों को चेंज करना पड़ेगा। तो जैसे मैं इन्हें अभी मिटा देता हूँ, मैंने यहाँ से लिया पिक टूल और इन सबको सेलेक्ट करते हुए इन्हें डिलीट कर दिया, जिससे ज़्यादा स्पेस हमें मिले। ओके, फिर से हम वापस आते हैं स्पाइरल में, और स्पाइरल में पहला हमने आपको दिखाया यहाँ पे symmetrical वाला, उसके बाद आता है लॉगरिथमिक। लॉगरिथमिक पे क्लिक करेंगे, उसके बाद पेज पे अगर ड्रॉ करेंगे तो लॉगरिथमिक बनेगा। ये लॉगरिथमिक है और symmetrical पे क्लिक करते हैं और ये हमने बनाया symmetrical. ठीक है, इस पे अगर आपको ये जो दिए हुए हैं लाइंस ये ज़्यादा चाहिए तो आपको पहले ही यहाँ पे तय करना होगा। जैसे यहाँ पे देखिए मैं ले ले रहता हूँ ट्वेंटी। ओके, अब मैंने ट्वेंटी लिया, अब जो ड्रॉ करेंगे उस पे हमें ट्वेंटी लाइंस मिलेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। तो जितना घना आपको बनाना हो उस हिसाब से आप पहले तय कर लें, उसके बाद ड्रॉ करें। बाद में आप उसमें कम या ज़्यादा नहीं कर सकते लाइनों को। तो स्पाइरल भी हो गया, स्पाइरल को यहाँ से डिलीट कर देते हैं, अपने स्पाइरल भी बनाना सीख लिया।
उसके बाद आता है यहाँ पे कॉमन shapes. कॉमन shapes को जब लेते हैं तो कॉमन shapes के अंदर आपको यहाँ पे एक कॉमन शेप का ड्रॉपर मिलता है। इस पे क्लिक करेंगे तो बहुत सारे आपको शेप यहाँ पे मिल जाएंगे। आपको जो भी शेप बनाना हो उस पे क्लिक कीजिए। फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे एक ड्रॉपर दिख रहा है पानी का, इस पे मैंने क्लिक किया और कुछ इस तरह से ड्रॉ किया। ये देखिए पहले से बना हुआ कितना अच्छा हमें एक ड्रॉप मिल गया। इसी तरह से दूसरे जो यहाँ पे दिए हुए हैं shapes उनका इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे बैनर वगैरह आपको इस्तेमाल करना हो तो काफ़ी इजीली आप बना सकते हैं। यहाँ पे आना है, क्लिक करना है और उसे इस तरह से ड्रॉ करना है। साथ में आपको यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मिलेंगे, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ एक येलो कलर का पॉइंट मिल रहा है और यहाँ एक रेड कलर का मिल रहा है। इस रेड कलर के द्वारा हम लोग इसको एडजस्ट कर सकते हैं और इस येलो कलर के द्वारा हम लोग इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो जो कस्टम शेप हैं उनमें कभी-कभी आपको ऐसे हैंडलर मिलेंगे जिनका इस्तेमाल करके आप कुछ इस तरह से अपने शेप को कस्टमाइज कर पाएंगे। तो कस्टम शेप भी हो गया। कस्टम शेप के बाद आता है नीचे आपका ग्राफ पेपर, इसका शॉर्टकट डी होता है। अगर आपको ग्राफ पेपर की आवश्यकता पड़ती है तो आप यहाँ से ले सकते हैं। तो ग्राफ पेपर पे हमने क्लिक किया, कितना हमको चाहिए रो और कितना कॉलम वो यहाँ पे हम लोग तय कर लेंगे पहले, उसके बाद इसे ड्रॉ करेंगे। आप जब ग्राफ पेपर लेते हैं तो बाद में आप इसके कॉलम और रो की संख्या को घटा बढ़ा नहीं सकते हैं, आपको पहले ही ये करना होगा। ये टेबल नहीं है, ये ध्यान रखेंगे कि ये टेबल नहीं है, ये ग्राफ पेपर है। टेबल आपका टेक्स्ट टूल के अंदर होता है। टेक्स्ट टूल में जाएंगे तो यहाँ पर टेबल मिलेगा और टेबल में आप रो और कॉलम को घटा बढ़ा सकते हैं बाद में, और इसमें आप लिख भी सकते हैं, जबकि ग्राफ पेपर में लिखने का ऑप्शन नहीं होता है। इसके बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे। फिलहाल आपने shapes के बारे में देख लिया। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।